दोस्तों भी होटल ते गाड़ी निकाल चुके हैं और यहां से बर्दवान लग बीस पचीस किलमेंटर होगा तो फिलाल धर्मेंदर को दे दिये गाड़ी बोल रहे हैं धर्मेंदर बारदान वगर पार कर लो क्योंकि रोड बहुत ही अच्छा है ऐसा ही में तरह हाथ साफ हो होगा तो फिलाल दोस्तों देख सकते हैं अश्टिंग में बैठ सुका है धर्मेंदर दोस्तों सुबा के नोब बच चुके हैं और हम लोग बर्दवान से 15 किलमेटर पीछे हैं यहां पर पुरा रोड का कंट्रक्शन लाइन का काम चल रहा है इसके वज़े से डाभर सन होन क्यूंकि किला वगरा लग जाता तो पंचर हो जाता है और आप लोगों को पता है यह बाटायर पंचर होने के बाट चरपांसर पे खड़ जा गाता है तो तोस्तों हमरा चाय नास्ता सारा हो चुका है अब निकलते हैं गाड़ी लेखे घर मेंदर गाड़ी चलाएगा रात से निकल चुके से कलकस्ता के लिए लेकिन रात काफी हो चुका था तो हम लोग बार्दवान से पीछे बुट में होटल में गाड़ी लगा कर सो गए तो फिलाल अभी सुबा के बजरे साथ और हम लोग सो के उड़ चुके हैं चाह पानी भी पी लिए हैं और अब यहां से ह तो यहां पर जो है वरदवान कलकत्ता में उतना ठंदा लग रहा है को जिक सकते हैं मौसम का नजारा पूछ ऐसा आप भी ठीक लग रहा है ठंदा को पतंनी चल रहा है लाज जो है आब यहां समनो निकलने का तियारी कर रहे है तो आप लग पता सब्सक्राइब कर लिए और फेस्बूक में तो फॉलो कर लिए फेस्बूक निकलते हैं और चलते हैं बर्दवान पार करते हैं दोस्तों होटल के पार्किंग में गाड़ी लगा हुआ था तो अभी बेक करवा लेते हैं अरोड पे गाड़ी निकाल लेते हैं जाए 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 बोश चलिए दोस्तों गाड़ी तो रोड पे निकाल लिए हैं अब चलते हैं यहां से दोस्तों होटल ते गाड़ी निकाल चुक्के हैं और यहां से बर्दवान लग बीस-पचीस किमेटर होगा तो फिलाल धर्मेंदर को दे दिये गाड़ी बोल रहे है धर्मेंदर बारदान वगरा पार करो क्योंकि रोड बहुत ही अच्छा है ऐसा ही में तरह हाथ साफ होगा तो फिलाल दोस्तों देख सकते हैं अश्टिंग में बैट सुका है धर्मेंदर अब अराम-अराम से लेकर चलो बर्दान वगरा पार करो अब सक्तिगर टूल्टेक्स पार करके अराम से दिन बरक आज होल्ड होगा हमारा वहाँ पर चलिए ठीक है दोस्तों बटवान वगरा पार करते हैं उसको होटर से खुब से खुब आए तो 10-12 किलो मेटर आगे आए जाम से बस चलिए कोई बात नहीं जाम चुटेगा तो यहां से निकलेगे दोस्तों अभी बर्दवान यहां से 20 किलो मेटर बचा हुआ है तो फिलाल अब जाम चुटेगा तभी न जाएंगे तियार कर रहे हम ल से पूरा बहेंकर जाम लग चुका है आप देख सकते हैं कितना ही लंबा जाम लग चुका है यह देखिए तामने हमारे दर गाड़ी है इतना जाम अभी हम लोग आदा घंटा से फसे हुए है यह देखिए चलिए ठीक है दोस्तों पहले जाम छूटेगा उसके बाद ही हम जाम में फसे हुए है तो अभी यह गाड़ी वहला से पुछे तो बोला भी यह रात में गाड़ी पल्टी हो गया था इसके वाज़े से रात से पूरा भेंकर वहला जाम लग चुका है तो फिलाल भूग लग चुका था चले हम बोले चलो आप पहले मूह दो लेते हैं तो हम सोचे कि सुबह सुबह बर्दवान पार कर जाएंगे सक्ति रटूल टेक्स में रुकेंगे खाना पिना बनाया जागा दिन भर में लेकिन आप पूरा जाम लग कर दिया है तो चलिए कोई बात ने दोस्तों आप जाम लगा हुआ हुआ है गाड़ी गोड़ा लेन में यह को लेके आ रहा है कि यह पहले फॉर्लें रोड खा और अबर जो है कुछ जिन से सिक्षिलें रोड का वर्क चल रहा है तो बहुत जगा जो है फ्लाइवर बना दे रहा है इसके वज़े सामल कोट सर्वीज रोडों के लाल आप जेक सकते हैं घरी दिरे बाड़ रहा है तो डिलो कोटीफव कि अब भी यहां से बाड़वान दस किलमेटेश बचा हुआ है जादे तढ़ीर दोश्तों पहले बाड़धान पार्क कर लगते हैं वहां से 20 किलमेटर आगे सक्ति-गड़ कर कूल टेक्स है कि चलते हैं सक्ति-गड़ का टूल टेक्स तरह फुक्एक जाक अब आगे आगे देख रहे हैं तो आगे देक्षे डाड़ी से पूप्प नहीं है, बस झुक फाला होबर जगाजी मां रहा है, तो फलंग आज जाम लग रहा है, तो कि यू दादा, पीछे जाम था है, तो सारा गाड़ी रूख लेगा है, तो सुवास सब लोक्षाए पाली वार दोस्तों दिन के साड़े 12 बाद चुके हैं और हम लोग पहुंच चुके हैं सक्तिग्ड टूल टेक्स में यह देखिए सक्तिगड टूल टेक्स कटवा के गाड़ी दर लगाया है जर धरमें दर जो है यह दखिए सामने चाय का दुकान है, यही नास्ता बगरा कर लेते हैं, जब जब गाड़ी रुपता है तो भवे टैर वोगरा चेकी कर लेते हैं. दोस्तों आज हमरा नास्ता में मोरी और घूगनी हो रहा है तो देखिए बंगाल का पुरा पड़ा प्रमास नास्ता है यह ढ़ा हुआ है दोस्तों हमारा अच्या नास्ता सारा हो चुका है अब निकलते हैं गाड़ी लेके आप धर्मेंदर गाड़ी चलाएगा आई कि धरविंदर का हाथ साफ कराने का जणुवारी हम लिए इसको पकका ड्रेवर बनाएंगे और अच्छा अच्छा ड्रेवर म्यां इस तरह हम ऑच्छा ड्रेवर है कि दोस्तों दिन के दो बाच चुके हैं और हम लोग सिंगूर से 20 किलोमेटर पिछे रिक्वेवे हैं यह देखे सामने होटल है उस सामने जो दिख रहा होटल वहीं चलते हैं खाना खाने के लिए तो देखे गाड़ी रोड के किनारे ही लगा दिये हैं फिलाल धर्मेंदर जो के चारहत्रा पानी भरा हुआ बारिसका और यह दिखें बांस का पूल बना हुआ है और यह हुआघे सामने पालवाण धवा पहलवान होटल आजमगर यूपी तो यूपी वला का होटल है फिलाल देख सकते हैं कि कि 源े एसका कई थे चारह रचाल पानी है फिलाल धर्मे Kings पहले पहुंच चुका एक खाना कोड़र दे दिया है और यह देखिया खाना में हमारा क्या है दाल चावल भंजिया हो दर अंदर कि दोस्तों खाना खाके गाड़ी में अब चलते सोने के लिए कि समय भी बच गया तीन तो एक दो घंट आराम कर लेते हैं तो फिलाल गेट खोड़ रहे हैं गाड़ी का तो साम के पात बच चुके और हम लोग खाना खाके सो गया थे तो साम हो गया तो थोड़ा साफ साफाई करके अगर बत्ती जला लेते हैं चलिए ठीक है दोस्तों थोड़ा दरवाजा पोच उच लेते हैं हलका सा पानी पढ़ने से गंदा हो गया है और अंदर में भी साफ पूद करके अगरबत्ती जला लेते हैं अभी सामके छे बाद चुके हैं और हम लोग जो है गाड़ी का सिसा वगरा सारा साफ कर दी है तेखिए अगरबत्ती वगरा भी जल गिया है अपना मुर्ती में जो लैड जल रहा है कितना ही सुंदर लग रहा है इसमें दुर्गामा बोले संकर जी और बजरंग बली का फोटो लगा हुआ है यह क्या हुआ था कि हमारा जो यह सुच जो था जल गया था यह नया लिए थे हम रक सुल में ही लिये थे तरक का भी प्रॉब्लाम था रसूच मेरा जल गया था देकिन नया सुच लगाया है इसी वज़त मेरा पड़ेगा इसको भी मोडिफाइड करना है सुन्दर से गाड़ी का जो हमरा लुक और भी अच्छा हो जाएगा फिलार यहां से दोस्तों हमको दानकुनी होते हुए बाली ब्रीज होते भी हम लोगों को बारा साथ जाना पड़ेगा और बारा साथ से बंगाओ वाला रूट जो की बंगला देस बोडर तरफ जाता है तो मेरा माल काफी लंबा जाने वाला है बारा साथ से लगवाग 30-40 किनोमेटर आगे जाएगा अब देखिए अब हमको लोक चुके हैं और हम लोग पार्सल अमंगा लिए गारे में क्योंकि साड़ायाट बजहां निकलना पड़ेगा है क्योंकि यहां दनकुली लगव 35 किलमेटर बचा हुआ है तो खिलाल अब देख सकते हैं इदर हमारा पार्सल आ गया है सामने होटल जिसमें दिन में खाना खायत चल यहें ठीक है दोस्तों खाना अब निकल याफ खाते हाना मेराम से यह रहा हमारा भूजन डाल ओर रुटि कि दोस्तों ब 20 खुलने का समय हो चुका है तब निकलते हैं यहांकर थालकु की घंटे का रास्ता है निकल जाते हैं तो अच्छा रहा हमारे लिए कि यहां पर इतना नजाम लगता था कहाना नहीं है लेकिन लोग फस्ट नो एंट्री में घुसे हैं इसको जाते जाम नहीं है इसको जाते जाम नहीं है विलाल आप दे सकते हैं यह गाड़ी के बाद हमारा नमबर आए चलिए ठीक है दोस्तों अभी तूल्टेक्स कटबा के पाली बीरीज होते हुए हम लोग बारा साथ होके निकले के बनगाओं के लिए तो बनगाओं वाले रोड में हमों का गाड़ी खाली होगा पाली तूल्टेक्स कटबाते हैं और को निकलते हैं आगे दोस्तों हमें हमलोGS बाली काचकुल्स्टेक्स कटा के बाली बिर्द प्रडी प्रिग पीज अग्य रेज़ मैं दोस्तों हमलोग ब्री यह गजया मग्या भीज़य स्थि प्रावली ब्रीद नदिपे बना हुआ है आपको करते हैं से अपको बूलाग पुछक का में, वहार पुर रडता है लुछ कर दो गयाना है, आपका छोग काम ओरा पुलाग फुलाग में आपका, इन वहार पुलाग इसलोग दो भाषां कि रहना है। मेंउनन दोस्तोल अब आए आड हरेंटाशने में जल सकते में शेकर हैं करें दुकलन से जाया का लिए लए कि पेट क गर शेल 과ईं monitor जाता जाए जाता है तो दोस्तों अभी हम लोग बारा साथ पहुंच चुके हैं तो बारा साथ से एक लिए उट रहा के जाके हम वोको रैट जाना पड़ेगा तो वही रोड बन गाहा हो बंगला दिस बोडर तरफ जाता है तो मेरा गारे बन गाहा हो से लगवा को पिछे ही खाली होगा तो यह ठीक है दस्तों आगे जाकर राइट मारते हैं तो विराट के बारा बच चुके हैं और हम लोग पहुंच चुके हैं बंगावाला रूड में इस जगहा का नाम है दत्तु पुकूर अब यहां से गाय घंटा लगभग 25 किलमेटर बचा हुआ है तो यह घंटा कावर रास्ता है खिलाल देखें चाय जुकार पर रुखे हुए है चाय पीने के लिए यह भरैटी भरैटी का चाय मिलता है तो फिलाल देखें दस रुपिया का खुलाडवाला चाह है यही चाय पी रहा है उसका निकलते हैं यहां से चाय तो भाई बहुत अच्छा लग रहा है पीने में चलिए ठीक है दोस्तों यहां घंटा का और जड़नी है हमारा रात के डढ़ बच चुके हैं और फाइनली हम फैक्टरी में पहुंच चुके हैं तो यह देख सकते हैं फैक्टरी यह प्लायबूर का फैक्टरी है तो फिलाल अभी यहां पर कुहासा है इसके वज़ा से साफ नहीं दिखाई दे रहा है तो चलिए हम लोग पहुंच गए हम लोग का सुल्तानपुर से कलकत्ता का अजय के बाद ही हम लोग नो एंट्री खुलने के बाद निकलेंगे तो चलिए ठीक है दोस्तों इस ब्लोग को यह प्रेंट करते हैं मिलते हैं नेक्स्ट ब्लोग में गुड़ नाइट जय हिंद